Hello, good morning, Pratham IAS में स्वागत है आप सभी का। तो देखिए, आज हम बात करने वाले हैं कुछ Currentaffairs की, ठीक है, The Hindu और कुछ इम्पोर्टेंट you know newspaper से। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे कि एक टर्म्स आता है न्यूज़ में, that is raiders of lost idols, ठीक है, मतलब मूर्तियाँ अगर चोरी हो जाती है तो इसकी छानबीन कौन से you know particular organisation करता है, तो इसका नाम है the idol wing. ये सीआईडी के अंतर्गत काम करता है। फिर त्यागराजा स्वामी टेम्पल है, ये तमिलनाडु में है। First Tamil you know translation of Bible, ये ट्रांसलेटेड किया गया था आपको and printed by missionary Bartholomew Ziegenbalg, ठीक है, इन 1715 एट थेरंगम्बड़ी, ठीक है, थेरंगम्बड़ी। और इसको प्रिजर्व किया गया था आपको, सरस्वती महल लाइब्रेरी है थांजावुर में, वहाँ पे। आरबीआई की जो थ्रेशोल्ड होती है इन्फ्लेशन के लिए four plus minus two percent, मतलब मिनिमम टू परसेंट और मैक्सिमम सिक्स परसेंट की इसकी एक रेंज होती है। और इन्फ्लेशन होती है कि एक गिवन टाइम पीरियड में जब किसी वस्तु की दाम पहले के रिस्पेक्ट में अगले बार बढ़ जाए तो उसे हम इन्फ्लेशन बोलते हैं। रिटेन इन्फ्लेशन, जिसको हम कंज्यूमर प्राइस इन्फ्लेशन भी बोलते हैं, इसमें मैक्सिमम जो डायरेक्ट कंज्यूम वाली चीज़ें होते हैं कंज्यूमर के लिए, जैसे फूड हो गया, नेसेसरी चीज़ें, उन सबको इंक्लूड किया जाता है। और इसको कंपाइल कौन करता है, that is MoSPI, ministry of statistics and programme implementation, ठीक है। इन्फ्लेशन मेजर्ड किया जाता है, आप ओवरऑल देखोगे तो C F P I, that is consumer food price index, ठीक है। वहीं अगर दूसरा इन्फ्लेशन आप देखिएगा, that is W P I, wholesale price index, इसको कंपाइल्ड कौन कर देता करता है, तो डी पी आई आई टी, ठीक है, department of promotion and industrial investment trade, ठीक है। ये डोमिनेटेड होता है भाई मैन्युफैक्चरिंग आर्टिकल्स, मतलब आप जो सेकेंडरी चीज़ें होती हैं ना जो बना करके कंज्यूमर के लिए बनाई जाती है और फिर लास्ट में कंज्यूम कर, तो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग चीज़ें होती है। गवर्नमेंट जो है ना मेजर करने के लिए जो है ना अब सी पी आई यूज करती है, ठीक है। India's road to net zero at COP twenty seven, जो शर्म एल शेख सिटी इजिप्ट में हो रही है, conference of party of United Nation forest climate change you know conference हो रही है, ठीक है, यूएनएफसीसी की। तो इंडिया की पाथ है, इंडिया ने रीइटरेट किया अपनी गोल्स को जो prime minister Modi ji COP twenty six Glasgow में दिए थे, तो कुछ यहाँ पे you know targets है इंडिया की, मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे इंडिया में नेशनल हाइड्रोजन मिशन 2021 में लॉन्च किया गया। इंडिया ने रीइटरेट किया that at least three fold increase करेंगे हम अपनी न्यूक्लियर कैपेसिटी में, बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में, मतलब न्यूक्लियर एनर्जी थ्री फोल्ड होने वाली है, ताकि हमारी जो overall you know green energy की हमारे total energy you know consumption में जो पार्टिसिपेशन होने वाला है वो बढ़ जाएगा। इथेनॉल ब्लेंडिंग की टारगेट इंडिया ने रखा है twenty percent by two thousand twenty twenty five, ठीक है। लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी होगा keeping global you know temperature well below two degree Celsius and ambitiously one point five degree Celsius by this century. और हमारी फाइव डिकेड की जर्नी होगी to become net zero by two thousand seventy. तो ये जो टू डिग्री सेल्सियस से कम रखना या मैक्सिमम 1.5 डिग्री सेल्सियस इस सेंचुरी तक रखना, ये एक्चुअली में पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के दौरान 2015 में जो है ना ये सारी टारगेट बनाई गई थी। एक सौ पंचानवे कंट्रीज अभी सिग्नेटरीज हैं to U N F C C C. Signatories को ऑब्लाइज्ड होना पड़ता है to submit long term report या डॉक्यूमेंट जिसे बोलिए, ऐसा था 2022 तक, लेकिन केवल 57 ने जमा किया और इंडिया इसमें लेटेस्ट था, ठीक है। एक टर्म आता है इसी में L T LEDS, that is long term low emission development you know strategy. ये इंडिया की जो एक तरीके से बोल सकते हैं वर्किंग स्टाइल है, उसी को यहाँ पे जो है ना कोरिलेट करने का कोशिश करता है। Right to an equity and fair share of global carbon emission, मतलब आप जितनी आपकी कैपेसिटी है, जितने आपके पास लोग हैं, उतना ही कार्बन इमिशन में अपनी शेयर कीजिए, ठीक है। आप हद से ज़्यादा अगर मान लीजिए कंज्यूम कर करके जो है ना किसी दूसरे कंट्री के बराबर, मतलब आप मेन आप कार्बन को इमिट करोगे और उसकी भुगतनी अगर कोई गरीबी देश भुगतेगा जहाँ पे उतनी ज़्यादा एनर्जी की कंजम्पशन नहीं होती, तो ये गलत है। मतलब आप इक्विटेबल, और अगर आप ऐसा करते भी है तो आपकी जो क्लाइमेट फंडिंग है वो नहीं रुकनी चाहिए। आप उस गरीब देश को दोगे कि वो लोग भी जो है अपनी इस क्लाइमेट you know vulnerability से बाहर आ जाए। फ्रीडम ऑफ रिलीजन ये भारतीय संविधान के आर्टिकल 25 टू 28 में रखा गया है। सेकुलरिज्म ये एक ऐसा मीनिंग है जो सेपरेट करता है रिलीजन को, मतलब किसी कंट्री के पास एज ए ऑफिशियल कोई रिलीजन नहीं है तो मान लो वो सेकुलर कंट्री है। जैसे इंडिया क्या है, सेकुलर कंट्री, हमारे देश में कोई धर्म नहीं है, ठीक है। धर्म हमारी एक पर्सनल मैटर है, भारत के पास कोई धर्म नहीं है। इंडिया एक सेकुलर है, मतलब नो स्टेट रिलीजन है। ये सेकुलरिज्म हमारे पार्ट के basic structure of Indian constitution में डाल के रखा गया है, जिसको एडिट किया गया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा।
World famous Pushkar Pushkar fair ये जैसलमेर राजस्थान में लगता है। ये नौ दिनों की लंबी you know मेला होती है जहाँ जो जो एक तरीके से लाइव स्टॉक ट्रेडिंग मतलब जानवरों को बेचने के लिए। देखिए वैसे अगर बात करोगे तो बिहार में सोन मेला लगती है, सोनपुर मेला, वहाँ भी जानवरों की खरीद बिक्री होती है। लेकिन ये जो पुष्कर मेला है यहाँ पे बेसिकली कैमल, हॉर्स, इन्हीं सब चीज़ों का जो डेजर्ट से रिलेटेड होता है, डेजर्ट वाली एरिया में होती है, वही सब चीज़ें यहाँ पे बिकने को आएंगी। तो इस बार कैमल को ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया था, यहाँ पे सेलिंग अच्छी नहीं हो रही थी क्योंकि जो लंपी डिजीज़ है ना वो बहुत ज़्यादा फैल चुकी है उस पार्टिकुलर एरिया में, इसीलिए पुष्कर मेले में ही जो जैसलमेर you know Pushkar एक टाउन है जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट में राजस्थान की, वहीं पे पुष्कर लेक भी है जिसे जैसल जो जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट में इसको तीर्थ गुरु भी बोलते हैं और हिंदू माइथोलॉजी में इसे माना जाता है कि इसमें स्नान करने से लोगों की बहुत सारी मनोकामना पूरी होती है। ये जो है ना आपको मेंशन भी किया गया है लगभग आज से चौबीस सौ पच्चीस सौ साल पहले, याद रखिएगा। So it's very important lake. और ये जो है ना अरावली जो रेंज है, पहाड़ की रेंज, वो पुष्कर शहर को मतलब अजमेर टाउन को सेपरेट करता है पुष्कर लेक से, और इसके सेपरेट करने वाली पहाड़ी को स्नेक माउंटेन या नागा नाग पर्वत बोलते हैं, ठीक है। और ये एक ऐसा लेक है जिसके चारों तरफ लगभग बावन छोटी छोटी मंदिर जो है ना बनाई गई है। देखिए आपने अब्राहम लिंकन का नाम सुना होगा, लिंकन का। उनका ड्रीम था कि एक दिन जो कैपिटलिज्म है ना उस पर भारी पड़ेगा वेलफेयर। बट जैसे जैसे ट्वेंटी सेंचुरी आ गई, उसी अमेरिका जहाँ के वो राष्ट्रपति हुआ करते थे, उसी अमेरिका ने ऐसा देखा कि जो कैपिटलिज्म है वो हावी हो गया आपको एक तरीके से वेलफेयर पे। तो मोनेटनिज्म ये फ्राइडमैन की एक विचारधारा है जहाँ पे कैपिटलिज्म पे फोकस किया जाता है, लोगों को बिजनेस करने की आज़ादी दी जाती है। वही वेलफेयरिज्म, वो किन्स, आप बहुत फेमस थ्योरी होता है, आप देखते होंगे इकोनॉमिक्स में कीनियन इकोनॉमी। तो वहाँ पे सोशलिज्म, वेलफेयरिज्म, इन सब चीज़ों पे ध्यान दिया जाता है, ठीक है। एक टर्म आता है that is employment elasticity. ये एक्चुअली में इसको डिफाइन किया जाता है the number of a job created with each unit of GDP growth. मतलब मान लीजिए लेट्स आपकी जीडीपी है हंड्रेड, तो अगर आपकी जीडीपी हंड्रेड है और आपका अगले साल बढ़ करके इस साल हंड्रेड, अगले साल बढ़ कर एक सौ सात हो गया, तो आपकी जीडीपी सेवन परसेंट से ग्रो की। तो मतलब आपके देश में सेवन गुनी ज़्यादा जॉब भी you know जनरेट होनी चाहिए। तो यही बोला जाता है कि अगर आइडियली आप कितना जॉब जनरेट करते हो अपने per unit increment in the GDP, that is called the employment elasticity. और इंडिया की एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा बैड है। आप जोमेटियन जोमटियन कॉन्फ्रेंस 1990 में, जहाँ पे एजुकेशन से रिलेटेड वर्ल्ड डिक्लेरेशन किया गया था, जिसमें सारे बच्चों को स्कूल लाने की बात कही गई थी, तो याद रखिएगा जोमेटियन कॉन्फ्रेंस नाइनटीन नाइन्टीज़ शिक्षा से रिलेटेड है। उन्नीस सौ सतासी में द शिक्षा कर्मी प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था टू टैकल टीचर एबसेंटिज्म, मतलब मास्टर साहब लोग जो गायब हो जाते हैं स्कूल से, और ये राजस्थान के रिमोट विलेज में लॉन्च किया गया था। BPSC वाले के लिए आप लोग इसको याद रखेंगे। बिहार एजुकेशन प्रोडक्ट प्रोजेक्ट ये भी अर्ली नाइनटीन नाइन्टीज़ में लॉन्च किया गया था, जिसका काम था कि जो यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ प्राइमरी एजुकेशन हो, बच्चे जो छोटी छोटी उम्र में स्कूल नहीं जाते उनको जोड़ा जाए। और ये ten day residential in service training programme था, जहाँ पे जो है ना टीचर्स को उजाला मॉडल के तहत इसको क्या किया जाता था, ट्रेनिंग दिया जाता था रख करके। अभी प्रधानमंत्री जी जी ट्वेंटी मीटिंग के लिए इंडोनेशिया बाली में है, तो उन्होंने भारतीय मूल के समुदाय को संबोधित करते हुए ये बताया कि अभी कटक में, भुवनेश्वर कटक में, उड़ीसा में बाली यात्रा चल रहा है और ये एक एज ओल्ड ट्रेडिशन है बिटवीन इंडोनेशिया एंड इंडिया। और 2023 में प्रवासी भारतीय सम्मेलन ये इंदौर एमपी में 8 से 10 जनवरी को मनाया जाएगा, ठीक है। बोहरा कम्युनिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये गुजरात से संबंधित है और अभी बाली में बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो उनको बोला गया है कि आप लोग इस बार काइट फेस्टिवल में आइए, जो कि आपको प्रवासी भारतीय के बाद जस्ट होगा, ठीक है। कब होता है? तो तिला संक्रांति, जो मकर संक्रांति होता है उसके आसपास। लोक जुम्बिश या people movement for education for all, ये लॉन्च किया गया था राजस्थान में उन्नीस सौ बानवे में। इन उन्नीस सौ तिरानवे सुप्रीम कोर्ट ने रूल्ड किया in Unni Krishnan versus state of Andhra Pradesh, याद रखिएगा सारे बच्चे इसको, Unni Krishnan versus state of Andhra Pradesh case, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया कि right to education for children up to 14 years is central and fundamental. फिर डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम उन्नीस सौ चौरानवे में आया, जो यूनिवर्सलाइज कर दिया और बिल्कुल ट्रांसफॉर्म कर दिया the quality of primary education. Finally Sarva Shiksha Abhiyan that is S S A in 2001 for universalisation of elementary education, ठीक है। और 2022 में जी ट्वेंटी जो हो रही है वो कहाँ पे हो रही है? तो बाली में हो रही है और नूसा दुआ रिजॉर्ट के आसपास हो रही है।
इसकी शुरुआत 1999 में थी और सेवनटीन्थ समिट हो रहा है इस बार आपका, ठीक है। ये world most advanced 20 economies है और इस बार की जो थीम है that is recover together recover you know stronger. Troika कुछ इस तरीके का कॉम्बिनेशन होता है जी ट्वेंटी में कि प्रीवियस कौन थे, अभी करंट में कौन है, फ्यूचर में कौन आने वाला है। तो 2023 में जब ट्रॉयका बनेंगी तो उस टाइम पे अभी जो इंडोनेशिया हो रहा है वो प्रीवियस हो जाएगा और इंडिया जो अभी फ्यूचर वाली है वो करंट रहेगी और उससे अगले ब्राज़ील होंगी। तो ये 2023 की जो ट्रॉयका होगी, it was the first time in the history of G twenty where the emerging you know troika will form. तीनों कंट्रीज इमर्जिंग होगी, ठीक है। Third edition of the pan India coastal defence exercise sea vigil launch हो चुका है। ये नेवी लॉन्च करती है और इसको 26/11 जो मुंबई की टेरर अटैक हुई थी उसको देख करके इसको लॉन्च किया गया था। हालांकि ये 2018 में इसको कंसेप्चुलाइज किया गया और इसके तहत जो है ना जितनी भी 20 सेंटीमीटर से मीटर से लेंथ कम वाली you know boat होती थी उस सब पे ट्रांसपोंडर आपको इंस्टॉल करना होता था ताकि जो हमारी नेवीज़ है उनको जो है ना इंफॉर्मेशन भेजने में अच्छा हो किसी पार्टिकुलर you know और ट्रैक करने में। तो ये पार्ट है, ठीक है, कोस्टल सिक्योरिटी मेजर्स के, जिसको 26/11 अटैक के बाद you know एक तरीके से तमिलनाडु में इसको लॉन्च किया गया, ठीक है। Automatic identification system that is A I S, इसको कंपलसरी बना दिया गया था for all vessels above 20 metres after 2008 terrorist attack, ठीक है। और इसके लिए जो है ना पार्टिकुलर एक ऑनलाइन पोर्टल भी चालू होता है जिसको रियाल क्राफ्ट बोलते हैं, registration and licensing of fishing craft. इसके तहत जो है ना जितनी भी आपको पता होगा भारत में लगभग 3 लाख के आसपास you know fishing boat है और इसमें से लगभग 2.5 लाख जो है ना जिसकी लेंथ 20 मीटर्स से कम है। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है ट्रांसपोंडर को इंस्टॉल करना in case of any vulnerability, चाहे साइक्लोन में इंफॉर्मेशन देना हो या ट्रैकिंग करना हो, या कभी-कभी आप देखते हैं गलती से हमारी जो एक्सक्लूसिव जोन होती है उससे बाहर स्पेशली श्रीलंका और पाकिस्तान के साथ होता है, तो इन्हीं सब कारणों से जो है ना यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। इंडिया की जो कोस्टल लाइन है वो 7516 किलोमीटर है और you know exclusive economic zone भी है। तो इसमें जो है ना बेसिकली वो सारे स्टेट होते हैं जो कोस्टल स्टेट और यूटीज हैं पार्टिसिपेट करते हैं इसमें। कौन से याद रखिएगा, पैन इंडिया ये सी विजिल 2022 हो रहा है, ठीक है। और ये हेल्प करता है to build theatre level you know readiness operational exercises. English channel, ये आपको ब्रिटिश चैनल और you know इसे हम चैनल भी बोलते हैं, ये अटलांटिक ओशियन का पार्ट है और ये सेपरेट करता है सदर्न इंग्लैंड कहाँ से, तो नॉर्दर्न फ्रांस से।
आपने कुर्दिस्तान रीजन का नाम सुना होगा, ये इराक का एक you know rebel you know region है। 2024 का जो पेरिस you know Olympic है या पैरालंपिक है, उसकी मास्कोट you know reveal हो चुकी है। ये फ्रिजियन कैप जिसको फ्रेग्स बोलते हैं, फ्रेग्स एक प्लेस जो अभी मॉडर्न डे टर्की में है वहाँ पे है, ठीक है। तो ये एक तरीके से लिबर्टी कैप भी इसको बोलते हैं फ्रेग्स को, और ये सिंबल है फ्रेंच रिवॉल्यूशन का। तो उम्मीद करते हैं सेशन बहुत अच्छा लग रहा होगा, और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to hit the bell icon ताकि आपको सही समय पे हमारी नोटिफिकेशन मिल जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, देखते रहिए Pratham IAS। Thank you so much for watching this video.